सो ये गाइस कैसे आप सब लोग? I hope क्या सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. सो आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम इस फ़ोन को जो है इस टेबल के ऊपर से गायब कर देने वाले हैं और एक नया टूल भी जो है आज हम सीखने वाले हैं, जिसके अंदर हम जो इस फ़ोन को बहुत आसानी से गायब कर सकते हैं but without using clone stamp tool. हम कोई भी क्लोन स्टैम्प टूल या किसी भी टाइप का स्टैम्प टूल का यूज़ नहीं करने वाले हैं। पूरा का पूरा जो photoshop का एआई है उसका यूज़ करने वाले हैं और इस फ़ोन को यहाँ से जो है गायब कर देने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। सो आज का जो हमारा चीज़ है वो एडिट टैब के अंदर है। सो आपको जाना है ऊपर एडिट के अंदर और एडिट के अंदर जाने के बाद हमारे पास में आता है यहाँ पे Fill, राइट। तो Fill क्या करता है, Fill के अंदर बहुत सारे टाइप के होते हैं। तो मैं एक नई लेयर क्रिएट कर लेता हूँ पहले तो, ठीक है। मैंने एक सिलेक्शन बनाया, लेट्स से मुझे इतने सिलेक्शन के अंदर कोई कलर चाहिए या कोई पैटर्न चाहिए या कुछ भी चाहिए, तो मैं जाऊंगा एडिट के अंदर, Fill के अंदर। मुझे ब्रश से नहीं करना तो आप Fill में जाके कर सकते हैं। Fill में जाएंगे तो आपके पास में बाय डिफॉल्ट के अंदर फोरग्राउंड कलर आता है, राइट। तो आपको फोरग्राउंड कलर के अंदर अब यहाँ पे फोरग्राउंड कलर कौन सा है, बैकग्राउंड कलर कौन सा है और कलर कौन सा है। देखो हमारे पास में आपको याद होगा हमने यहाँ पे देखे थे दो कलर्स होते हैं, ठीक है। ऊपर वाला होता है फोरग्राउंड, नीचे वाला होता है बैकग्राउंड। अभी ऊपर क्या है, फोरग्राउंड में ब्लैक है। अभी अगर मैंने फोरग्राउंड कलर चूज किया, ओके किया, ब्लैक कलर आ गया। सेम चलता हूँ वापस से एडिट के अंदर, Fill के अंदर चलता हूँ, बैकग्राउंड के अंदर जाऊंगा, यहाँ पे रेड सेलेक्टेड है, तो अब अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ कौन सा आ गया, red colour. So which means यहाँ पे हमारे पास में अगर आपको कोई कलर चाहिए जो आपकी कलर पैलेट में पहले से सेलेक्टेड है, तो आप फोरग्राउंड या बैकग्राउंड का कलर यूज करके आप उसको यूज कर सकते हो, ठीक है। फिर आता है कलर। लेट्स से आपको एक मैनुअल कलर लेना है, आपने वहाँ पे यहाँ पर सेलेक्टेड नहीं है, तो आप सीधा कलर के अंदर जाएंगे, यहाँ पे आपके पास में कलर विंडो ओपन हो जाएगी। कोई भी कलर एक सेलेक्ट कीजिए, लेट्स से ब्लू मैंने क्लिक किया, ओके किया और यहाँ पे किया ओके, और आपके पास में यहाँ पे ब्लू कलर जो ऐड हो चुका है, राइट। सो ये होता है आपका एक और तरीका जिसे आप कलर से कर सकते हैं। फिर आता है Content Aware, इसको अभी अपन बाद में देखते हैं, ठीक है। Pattern, history, black, 50% grey and white, ये तीनों तो सिंपल आपके पास में जो होते हैं, लाइक ब्लैक चाहिए, 50% ग्रे चाहिए, वाइट चाहिए, तो प्री सेट पहले से बना हुआ है, ठीक है। फिर आता है पैटर्न, लेट्स से आपके पास में बने बनाए कुछ पैटर्न्स पड़े हैं, तो मैं उनका यूज़ करके आप यहाँ पे पैटर्न्स वगैरह डालना चाहो आप यहाँ पे आराम से यहाँ पे एडअप कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री वाला अभी अपन ने टूल नहीं देखा, जब अपन हिस्ट्री वाला टूल देखेंगे तो उसके अंदर हमारे उसमें जब हिस्ट्री समझ जाएंगे तो अपन इस हिस्ट्री वाले को यूज़ करेंगे, ठीक है। तो आज अपना ये जो मेन था वो हमारा ये जो भी अपन ने देखे ये नहीं है। मेन हमारा क्या है, मेन मोटो है हमारा कि हमारा इस फोन जो है यहाँ से अपन गायब कर दे। तो मैं इसको कंट्रोल जे करके रख लेता हूँ, सो that अपने पास में अगर कुछ मिस हो जाए तो अपने पास में एक बैकअप लेयर रेडी रहे, ठीक है। <clears throat> सो ये अपन ने यहाँ पे सेलेक्ट किया फ़ोन वाला एरिया, पूरा एरिया नहीं सेलेक्ट करना है, सिर्फ फ़ोन के आसपास में हल्की सी मार्जिन दे दीजिएगा, मार्जिन मतलब थोड़ा सा स्पेसिंग छोड़ दीजिएगा आसपास में। और उसके बाद में जाना है सीधा एडिट के अंदर, एडिट के अंदर जाना है सीधा Fill में, Fill के अंदर जाकर आपको यहाँ पे जो है सेलेक्ट कर लेना है content aware, right. Content aware क्या करता है बेसिकली, हमारे Content है, नाम इसका क्या है, Content Aware. सो पहले मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, right, just a second. So इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं Content Aware, राइट। सो यार Content Aware. अब यहाँ पर अगर अपन देखें हमारे पास में कुछ ऑप्शंस हैं, कलर अडेप्टेशंस हैं, राइट। यहाँ पे कलर अडेप्टेशंस अगर आप ऑन रखते हैं तो आपके कलर्स काफ़ी हद तक मैच होते हैं, नहीं भी ऑन रखोगे तो भी वो कलर अडेप्टेशन करेगा, लेकिन एक बहुत लो लेवल की करेगा। तो कलर अडेप्टेशंस को हमेशा चेकबॉक्स लगा के रखें। फिर आता है ब्लेंडिंग, ब्लेंड मोड, अगर आपको कोई चेंज वगैरह करना है, राइट। अब इसके बारे में अपन ने जो जितने ब्लेंड मोड्स देखे हैं ये सारे के सारे वही ब्लेंड मोड्स हैं, तो आप इनको यूज़ करके आराम से जो है अलग अलग टाइप के इफेक्ट्स क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। ओपेसिटी जो आपका Fill हो रहा है उसकी ओपेसिटी कितनी चाहिए, यानी कि फ़ोन कितना परसेंट गायब होना चाहिए। अपने को चाहिए कि हंड्रेड परसेंट गायब हो जाए तो आप ओपेसिटी हंड्रेड परसेंट रख दें। अगर आपको चाहिए कि फिफ्टी परसेंट फ़ोन गायब हो, फिफ्टी परसेंट जो नया Fill हो वो, तो इसको फिफ्टी परसेंट कर दीजिएगा। फ़ोन हंड्रेड परसेंट दिखना चाहिए और हमारा जो Fill है वो बिल्कुल भी नहीं दिखना चाहिए, तो ओपेसिटी ज़ीरो कर दीजिएगा, ठीक है। ये होता है प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी। अभी आपको पता चल जाएगा अभी किस टाइप से प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी काम करता है, ठीक है। मैंने इसको क्लिक किया, ओके। अब मैंने क्लोन स्टैम्प टूल भी यूज़ नहीं किया, मैंने किसी भी टूल को क्लिक नहीं किया, और यहाँ पर अगर आप देखें कंट्रोल डी करता हूँ, ये हमारा सेम लेयर के ऊपर ही होता है, ठीक है। तो आपको ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट नहीं होना चाहिए, स्मार्ट ऑब्जेक्ट होगा तो यहाँ पे फिलअप नहीं होगा, तो आपको इसको रास्टराइज करना ही पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, अब अगर आप देखें हमने यहाँ पे किया ज़रूर और काफ़ी अच्छा हमारे पास में, जबकि हमने एक भी टूल को सेलेक्ट नहीं किया, हमने सिर्फ जाके उसको इतना बताया कि इसको जो यहाँ से गायब करना है, और उसने <coughs> और उसने क्या किया, यहाँ पे इसको गायब कर दिया, राइट। सो ये होता है Content Aware टूल, राइट। अच्छा, अब एक था preserve transparency, what about that thing, वो क्या है, ठीक है। मैं एक नीचे वाली जो लेयर है इसको एक और नई लेयर क्रिएट कर लेता हूँ, कंट्रोल जे, ठीक है, सॉरी कंट्रोल के हो गया वो, ओके। यहाँ पे कॉपी भी बन चुकी है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको एक हाफ में जो है कट कर लेता हूँ, लेट्स से इतना ही रखेंगे, इसको कंट्रोल जे कर लेता हूँ, इस वाले को डिलीट कर देता हूँ, तो अपने पास में अब सिर्फ एक इतनी सी लेयर है, ठीक है। अब मैंने क्या किया, अभी मैंने इसको सेलेक्ट किया इतने को। अब अगर मैं जाऊँ एडिट के अंदर, अभी देखिए यहाँ पे ऊपर वाला एरिया ट्रांसपेरेंट है, ठीक है, इस लेयर के अंदर। अब यहाँ पर चलता हूँ मैं सीधा Fill के अंदर, Content Aware. अब प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी अभी मैंने चेक बॉक्स नहीं लगा के रखा, अब मैंने क्लिक किया ओके। अब अगर आप देखें तो हम हमारा जो आउट था, जो ट्रांसपेरेंट, जो ट्रांसपेरेंट एरिया था, वो भी कलर अप हो रहा है, है ना। जबकि हमें चाहिए कि भाई वो जो एरिया भी ट्रांसपेरेंट है उसके ऊपर कलर नहीं होना चाहिए, उसके ऊपर जो Fill है वो नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे अपन क्या करेंगे, कंट्रोल जेड करता हूँ।
वापस से जाना है एडिट के अंदर, Fill के अंदर, प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी पे इस बार अपन ने चेक बॉक्स लगा दिया। अब क्लिक करता हूँ ओके, मैंने और कुछ भी नहीं किया, लेकिन इस टाइम पे अपन ने क्या किया, क्योंकि उसको बता दिया कि ट्रांसपेरेंट जो एरियाज है वो ट्रांसपेरेंट ही होने चाहिए, राइट, ताकि जो हमारी ट्रांसपेरेंसी वो प्रिजर्व रहे, वो जो है कहीं पे भी उसको फिलअप नहीं हो जाए, राइट। सो हमने प्रिजर्व ट्रांसपेरेंसी को जो है यहाँ पे चेक बॉक्स करके रखा है, राइट। तो उससे क्या होगा, जो आपके ट्रांसपेरेंट एरियाज है उनके ऊपर फिलअप नहीं होगा। सो आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। मैं इसको कंट्रोल डी कर लेता हूँ। सो आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि Content Aware Fill जो है किस टाइप से काम करता है। आप किस टाइप से किसी भी चीज़ को यहाँ से रिमूव कर सकते हो without using any stamp tool और क्लोन स्टैम्प टूल, राइट। किसी भी टाइप का क्लोन स्टैम्प टूल का यूज़ करने का तरीका आपको यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। हाँ, कई जगह पे ये काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स नहीं दे पाता तो आपको उसके अंदर यूज़ करना पड़ता है, लेकिन बहुत सारे लगभग 80% जगह पे ये अच्छे तरीके से काम कर जाता है। सो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर, अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।